हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज में आपके साथ नान की रेस्पी शेयर कर रही हूं बिना तंदूर के बिलकुल बजार जैसा नान अम घर पे बना कर रेडी कर सकते हैं बिना किसी मैनत के और वो भी सिंपल तवे पे जिस पी हम रूटी बनाते हैं उसी पे य मैदा अच्छे से चाल लेंगे गेहू के आटे में मैदा मैंने इसलिए इसलिए इसे बहुत अच्छा टैक्चर आता है नान का बहुत ही ज्यादा क्रिस्पी बनते हैं तो थोड़ा सा मैदा जरूर एड करें मेजरमेंट बिलकुल पॉफेक्ट है तो मैने चाल लिया है मैं अधा चमच बेकिंग पाउडर और दो चुटकी आड़ करेंगे मिठा सोडा आधा चमच एड कर रहे हूं चीनी आप चाहे तो पिसी हूई ले लिजे या साबिद ले ले लिजी टेस के कोडिंग नमक और दो चमच आड़ करेंगे रिफाइन ओल आप चाहे तो इसकी जगा और अगरते देसी घी मेल्ट रहे सकते हैं जो कुड़से लागए बेंगे मिज देख करेंगे बेंगे मेटा सोडर लावा टुल भाप बनातला हुश्बमरण का लोपता भॉए एक पादे ऊक्षिजा शरका है राट लाएग मैंने आटा दुल भॉआ यहां छोड़ा ही गुनिये तो आटा बिल्कुल पॉकक डालाक्त है मैं पॉकिनियों इस साइस काम करोश यह तैसे 1 जोट लोई और इस तरीके आख युआ यह थोड़ा पहले पानी उपार लगा सकते हैं, मेल तक सस्टूरे मेथी कर juicy और रूटी मेथिः धाति के यह जब मगा पाली 시청 पानी को छीड़क देंगे उसके बाद ये रोटी यानि की जो मने नान बेल के रखा था ऐसे चिपका देंगे हलकी उंगलियों से प्रेस कर देंगे इस तरीके से ताकि नान अच्छे से चिपक जाए जब हम सेके तो ये निकले ना तो जब ये ऐसे फून ले लग जाएगा तो इस बात का धियान रखना है गैस की फ्लेम आपने बिल्कुल मेडियम कर देंगे क्योंकि हमने अब करना है त सारो तरफ तवे को घुमा घुमा कर अच्छे से नान को सेख लीजिए कहीं भी कच्छा ना रहे जब इस सिखने लग जाए तो थोड़ा सा गैस की फ्लेम को हाई कर दीजिए और जो साइडों में किनारे हैं उसको हम अच्छे से शेख लेंगे ताकि किनारे भी कच्छे ना नान के बहुत एजी है इस तरीके से आप ट्राय करें आटे वाले नान जल्दी से डैजस्ट हो जाते हैं चाहे तो आप इसे डिनर में भी बना कर खा सकते हैं बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगते हैं तो देखे इस तरीके से मैंने किनारे भी सारे सेक लिए हैं और नान हमा कि यह जो हमने उंगले से चिपका रखा था वो अपने आपी किनारे छोने लगेगा इस तरीके से और देखिए तवे से एक तम पॉफेक्टली नान उतर गया है नान बनकर रेडी है अब लगा लेते हैं इस पे बटर तो देखा कितना एजी है आटे वाला नान बनाना तो मैं इसे सर्फ कर रहे हूं पनील की सबजी के साथ आप चाहे तो दाल जिसके साथ भी आप खाना पसंद करते हों छोले की सबजी राद में आप ये ट्राइ कर सकते हैं मैं सारी मेजर्मेंट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप वहां से देकर ये नान जरू तक ये बाव औह झाए इंजुए